हाई दोस्तों कैसे हैं आप सब सो दोस्तों आज मैं आपके साथ नारियल का एक ऐसा नुस्खा बताने जारी हूँ जो की पर्मानेंटले आपके सफेद बालों को काला कर देगा एक ही बार में इसे आप दो तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं सबसे पहले हम ये देखेंगे कि हमें इसमें से क्या चीश लेनी है जिसका इस्तेमाल करके हमें बनाना है चार कोल पाउडर यहां पर मैंने लिया है नारियल का च्छाल नारियल का जो च्छाल होता है वो बहुत ज़्यादा मोसली दो चीश में इस्तेमाल किया जाता है सबसे पहला तो होता है आपका जो खाद होती है जो इसका बनता है खाद क्यूंकि इसमें पानी को सोखने की छमता जादा होती है इसलिए इसका इस्तमाल किया जाता है इस चीश के लिए and second होता है आपके बालो को काला किस तरीके से करें तो इसके लिए हमें लेना क्या है आपको ये पूरी जो चाल है वो पूरा चाल इस्तमाल नहीं करना है इस चाल में होता है पाउडर उस पाउडर का आपको इस्तमाल करना है जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने आपके चाल ले ली है और नारियल का ये ऊपर का जो छिलका होता ह तो आपको इस तरीके से एक एक छाल को लेना हैं और इसमेंसे पाउडर को निकालना है किस तरीके से मैं आपको यहां पर बता रही हूं तो यह जो नीचिया आप देख सकते हैं, छोटा थोड़ा समय हम दरदागा से हैं एसमें अइसे ह pajamas निकालना है इसमें से तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक छाल ले ली है और इसे दोनों साइट से पकड़ कि आपको थोड़ा सा रब करना है मतलब इसे थोड़ा तेज ली आपको इसे थोड़ा सा इस तरीकी से मोड़ना है इस तरह से रगड़ना है रब करना है जिस आपको पुरा चाल नहीं लेना है इसे पीसे में कट नहीं करता है सिर्फ इस पॉडर को आपको निकालना है तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये जो पॉडर है ये याँ पे आपको दिख रहा होगा तो आपको ऐसे ही करके जितना भी चाल रखा हुआ है उसका जो powder है इसका जो composer है वो आपको निकाल के यहाँ पे रख लेना है तो थोड़ा सा time लगता है लेकिन यह बहुती permanently effective तरीका है आपके बालों को काला करने के लिए So guys आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे powders को निकाल लिया है तो आधा कटोरी के लगभग यह पूरे जो चाल का powder है वो हमारा यहाँ पे ready हो गया है So इसको अब आपको किस तरीके से convert करना है चार कोल के लिए तो इसके लिए आपको यहाँ पे से करना है dry roast कडाई में तो कोई भी कडाई आप यहाँ पे ले सकते हैं मैंने यहाँ पे ली है लोही की कडाई क्यूंकि लोही की कडाई जब भी हम कोई भी चीज बनाते हैं तो उसमें हमें iron के पूरे benefits मिल जाते हैं इसलिए हम चाहे हमें roast करना हो या pack बनाना हो हम ज़ादा तर कोशिश यही करते हैं कि लोहे की ही कड़ाई ले ताकि उसके जो benefits हैं वो भी हमें पूरे के पूरे मिले तो यहाँ पे इस powder को मैंने add कर दिया है और धीमी आज पे ही आपको इसे roast करना है guys आप इस powder को बना करके काफी लंबे समय तक safe रख सकते हैं बिल्कुल भी खराब नहीं होता जब भी इस्तमाल करना हो तब आप इसको इसको इस्तमाल कर सकते हैं किसी भी plastic के या काँच के bottle में भी से रख सकते हैं आपको इसे continuous तब तक dry roast करना है जब तक कि इसका जो color है वो पूरी तरीके से change ना हो जाए यानि कि like charcoal जैसा ना दिखने लगे उस तरीके से आपको इसे धीमी आज पे ही roast करते जाना है और आप देख सकते होंगे धीरे धीरे इसमें red आपको ऐसा आच इसकी दिख रही होगी अब इसको इसको इस्तेमाल कैसे करना है यह चलिए देख लेते हैं so guys मैंने यहाँ पे इस charcoal powder को एक another bowl में निकाल लिया है यह देखिए बिलकुल जो black charcoal powder आता है जिसको लोग इसका cube भी बनाते हैं and powder भी market में मिलता है बिलकुल effective और permanently stock बालों में करने वाला यह color होता है इसको जब भी आप इस्तमाल करेंगे न तो आपके बाल से color कहीं पे भी नहीं जाएगा ना कहीं बाहर निकलेगा और नहीं wash के दोरान निकलेगा यह इतनी जल्दी असर करता है बालों पे इसको इस्तमाल कैसे करना है मैं आपको दो तरीके बताऊंगी सबसे पहले एक another bowl ले लेंगे इसमें आपको add करना है oil तो musli आप oil कोई भी add कर सकते हैं लेकिन नारियल का तेल अगर add करते हैं तो ज़्यादा अच्छा है जिसे ठंडी है तो नारियल का तेल जम जाता है तो आप virgin coconut ले सकते हैं वर्जन coconut oil भी आप बालों में लगा सकते हैं यह जल्दी से जमता नहीं है और इसके अलावा आप सरसो का तेल ले सकते हैं तिल का तेल ले सकते हैं कैस्टर ओयल और बादाम का तेल मिक्स करके ले सकते हैं तो यहां पर दो चमच के लगवग मैंने नारियल का तेल लिया है एंड आधा चमच के करीब आपको इस जो चारकुल पावडर हमने coconut पील का बनाया हुआ है उसी का हमें लेना है एंड इसके साथ आपको इसमें एड करना है अद्रकरस अद्रकरस गाइस हमारे स्कैल्प को पूरी तरीके से प्यूरी फाइड डेंडरफ फ्री कर देता है सर्दियों में मुस्ली डेंडरफ की ज्यादा समस्या हो जाती है पप्री जमने लगती है और दो दो दिन के बाद ही बाल ऐसे लगते हैं कि गंदे हो ग तंडियों में जो भी requirement होती है हमारे बालों में या जो हमारे बालों में फुनसिया निकलाती है बालों में जो बहुत ज़्यादा ग्राई हो जाती है उस समस्या को अध्रकरस दूर कर देता है आदा चमच के करीबी आपको अद्रा का रस्पी इसमें अट करना है दोनों को ही आपको अच्छे से इसमें मिक्स कर लेना है तो गैस यहाँ पे अब मैं बताती हूँ आपको कौन से दो तरीके हैं जिससे इस्तमाल आप कर सकते हैं आप इसे ड्राइ भी इस्तमाल कर सकते हैं यानि सिर्फ और सिर्फ ये चार कोल पाउडर भी आप इस्तमाल कर सकते हैं अपने बालों में direct से ये बिलकुल आपके बालों से हटेगा नहीं कहीं आप जा रहे हैं एमरजनसी में आपको ऐसा लगता है कि आपके बाल white है और आपको लगाने की ज्रूथ है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं जब भी लगाएंगे बाल से बिलकुल भी हटता नहीं है बहुत अच्छा सा कलर देगा एंड जब आपको ओयलिंग करनी हो तो आप इस तरीकी से ओयल बना करके भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं आपको इसे हाफ्टे में कमसकम दो बार इस्तमाल करना है और इसे बालों में लगा करके अच्छे से एक घंटे तक रखना है एंड इसके बाद hair wash कर लेना है आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज इसे एक लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा चलिए फिर से मिलते हैं एनदर वीडियो के साथ अपता के लिए बाई बाई टेक कियर अपना ध्यान रखें